हाई गाईज, आज मैं वेट लॉज स्मूधी से एर कर रही हूँ, इसको बनाने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है, और सारा सामान आसानी से मिल जाता है, साथ इसका टेश्ट बहुत ही अच्छा है, और ये फिलिग भी है, हाई कार्व लो नीट्रिशियन नास्ता जैस इसका जो फाइवर होता है, वो हमें काफी समय तक फिल रखता है, और हमें भूख नहीं लगने देता है, इसी बनाने के लिए हमें एक चाहिए एक छोटा सा केला, एक डेट, चार बादाम, और थोड़ा सा मिल्क डालके हम पहले इसका स्मूध पेस्ट बनाएंगे, जैसे ह हमारा स्मूध पेस्ट बन के तयार होगा, हम उसमें कोई भी प्रोटीन पावडर डाल देंगे, जो सुगर फ्री हो, और जिसमें एड़ेट बिटामिन और मिनरल्स हो, यह आपकी मेटाबॉलिस्म को बढ़ाता है, भूख कम करता है, और आप जल्दी पतले होते हैं, मुसल बूते हैं, जुट्य की मीर के आपकी जल्दी전 थे करता है, बडम को बता हो एपल सिनेमन प्रोटीन स्मूधी इसे बनाने के लिए हमने यहां पे लिया है हाफ एपल स्लाइज में कटा हुआ और यह हमने लिए चार बादाम यह हमने भिगो देए क्योंकि हम जानते हैं सीट्स में फिटेक एसे होते हैं इनको भिगोकर या रोश्ट करकर ही खाना और सिनेमन तो इसी स्मूधी को बनाने के लिए हम ब्लेंडर में सभी सामान को डाल देंगे एपल ओर्स फ्लेक सीड सिनेमन अलमंड अ अ अ हम आण में प्रोटीन पाउडर यह प्रोटीन पाउडर भी हमने अन्फ्लेवर लिए तरफ ने ही यूज किया है अब हम इसको पानी डालके ब्लेंडर में बहुत अच्छे से स्मूध पेश्ट बनाएंगे जैसे ही इसका स्मूध बन जाएगा हम इसमें मिल्क डाल देंगे और एक वा फिर से ब्लेंड कर लेंगे और हमारी स्मूधी बनके तयार है हमें बस इतना याद कि इन स्मूधी को लेते टाइम 15-20 मिनट का फिजिकल एक्सेसाइज जरूर करनी है इससे आप पोस्ट बरकाउट रिकवरी डिंक की तरह भी यूज कर सकते हैं क्योंकि यह हमारे मसल्स को रिपेयर करता है और रिवेल्ड करता है बाड़ी फेट परसेंटेज को कम करता है औ बाकी के दिन पर आपको बैलेस डाइट पर रहना है यह नहीं करना है कि हम कुछ भी खा रहे हैं और आपको यह दौनर स्मूधी से पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबादें जिससे कि आने वाले सारी डाइट रैसिस भी घ्निवाट